मुझेशी कृष्णा दोस्तों स्वागत है आपका आज खितेश एस्ट्रोजी में तो दोस्तों निम्रोलोजी सेक्शन में आज बात करते हैं नमबर छे की दोस्तों चानल सब्सक्राइब करते लाइक करते रहिए कमेंट करते रहिए उससे बहुत सपोर्ट मिलता है तो दोस्तों आज नमबर बात छे की करते हैं कुछ चार इंपॉर्टन पॉइंट्स बताने जा रहा हूं छे नमबर वालों के लिए तो उनके जीवर में अगर किसी भी प्रकार में अगर प्रॉब्लम्स हैं तो उनको अपना के जो हैं उसको ठीक कर सकते हैं और बाकी में बाकी के सारे नमबरों के लिए बहुत डेटेंड में वीडियो बनाऊंगा एक से लेके फिर से तो अभी जो है मैं ऐसे पॉइंट्स बता रहा हूं जिसको करके अगर आपको अभी कोई प्रॉब्लम चल र छे तारिक को हुआ है किसी भी महीने की तो 6 जानुरी छे फ़िवरी वगरा ये 15 टारिक नहीं है पजियां ये पंधरा तारिक नहीं है तो इसलिए उनके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा जैसे मैं हमेशना कहता हूं तो है और दोस्तों छे नंबर वालों के लिए पहला करना चाहिए चाहे सरदियों में उनको घरम पानी से स्नान करना पड़े पर स्नान बहुत जरूरी है और साफ सुत्रे कपड़े पहनना उनके जीवन में बहुत जरूरी है क्योंकि वो उनके हेल्थ से, वेल्थ से, हैपिनेस से सबसे जुड़ा हुआ है तो ये दोस्तों नोट कर दीजे आपके लिए जीवन में सनान अती आवश्चक है दूसरा पॉइंट है दोस्तों कि छे नंबर वाले जातक आपने नाभी में जी हाँ नाभी या नेविल में किसी ना किसी प्रकार का सेंट जरूर लगाएं जो भी उनको पसंद हो सें दूर होंगी रुपए पैसों की समस्या दूर होंगी हेल्थ की समस्या दूर होंगी तो अपनी नाभी में या नेविल में जो है सेंट जो है अवश्च लगाएं अपनी लाइफ में और दोस्तों तीसरा पॉइंट है कि छे नंबर वाले या तो कुवेर भगवान की पूज पूजा करें अपने जीवन में और या शिव की पूजा करें जी हां या तो कुवेर भगवान की पूजा करें क्योंकि छे नंबर जो खजाने का मालिक होता है उनका वो कुवेर जी होते हैं तो कुवेर जी को आप ध्याएंगे उनकी पूजा करेंगे तो धन-धान से आपको जो है वो माला माल कर देंगे और शिव जी को ध्याएंगे तो भी सब कुछ कुबेर जी को जो दिया गया है धन संपता वो शिव जी नहीं दी है और सुक्र देपता के बड़े प्रियें हैं संजीवनी विद्या उन्होंने शिव जी से पाई है इसलिए छे नंबर वालों को आगू करिए उन तीनों के साथ जो आपको वो आपको करने ही करने हैं चौथा ये भी आपको करना है कि आप अपने महीने में एक मन्त में छे नंबर के जाता गया जाती काएं जरूर किसी को जरूरत मन्त को जिसको आपको ठीक लगे जितना आप कर पाएं आप दवाई जी ह आपके आने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं जो आपको नहीं पता हैं कि कौँ सी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं आपके उपर या जो चल रही है ओन्गोइंग प्रॉब्लम्स है वो सब दूर होगी, तो किरपा करके हर महीने कुछ अमाउंट जो है कुछ अमाउंट की दवाईयां लोगों में अवश्च दान करिए ये इससे आपको हर तरीके का सकून मिलेगा रिलीफ मिलेगा, हैपिनेस मिलेगी आपकी लाइफ बेटर होगी दोस्तों आज के लिए इतना ही आगे फिर मिलता हूँ साथ नंबर वालों के साथ जैस्वी कृष्णा